हेलो फ्रेंड्स, आज हम चॉकलेट क्रैकर्स बना रहे हैं। उसके लिए मैंने मिल्क कंपाउंड और वाइट कंपाउंड दोनों ले लिए हैं। वाइट कंपाउंड में मैंने इलायची, केसर और पिस्ता को क्रश करके डाल लिया है ताकि ये हम रसमलाई फ्लेवर बना सकें। और मिल्क कंपाउंड में मैं पान चूरी डालूँगी, तो ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। और एक मैं कैरेमल फिल बनाऊंगी। पान चूरी को अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो ये दोनों तैयार है हमारे। और ये कैरेमल सॉस भी रेडी है। अब हमने क्रैकर का मोल्ड ले लिया है जो अमेज़न पे आसानी से मिल जाएगा आपको। ये मैंने सुतली बम के मोल्ड में डाली है वाइट चॉकलेट। और टैप करके अच्छे से सेट कर लेंगे ताकि इनके बबल भी निकल जाए और ये इक्वली स्प्रेड भी हो जाए। ऐसे ही हम ये पान चूरी वाला मिल्क कंपाउंड डाल लेंगे। ये मैं लड़ी बम लड़ी बॉम्ब में डाल रही हूँ। और अब इनको टैप टैप करके पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख लेंगे। ध्यान रखें फ्रिज में रखें, फ्रीज़र में ना रखें, वरना ये स्वेटी हो जाएंगे। और अब मैंने ये रॉकेट वाला मोल्ड ले लिया है, इसमें मैं कैरेमल फिल बनाऊंगी। तो पहले एक बार मोल्ड को पूरा फिल कर लेंगे चॉकलेट से, टैप टैप करके। अब इसको हम वापस बाउल में खाली कर लेंगे ताकि इसकी शेल बन जाए अच्छे से। और इसको हर तरफ से जो बाहर आई है चॉकलेट साफ़ कर लेंगे। ये जो बाकी का जो मिल्क कंपाउंड बचा था उससे मैं दिए बना रही हूँ। अब ये शेल भी सेट हो गए हैं पंद्रह मिनट बाद। तो अब इसमें हम कैरेमल फिल कर लेंगे। कैरेमल सॉस घर पे कैसे बनाना है इसकी रेसिपी मैं पहले शेयर कर चुकी हूँ, तो आप वो वीडियो भी देख लें मेरा। अब कैरेमल को भी सेट करेंगे पाँच मिनट फ्रिज में रख के, उसके बाद हम इस पर वापस चॉकलेट डालेंगे।
अच्छे से कवर कर देंगे इसको। तो अब ये हमारी चॉकलेट सेट होके रेडी है। इनको टैप टैप करके आसानी से निकाल लेंगे। और ये मैंने क्रैकर्स का पेपर ले लिया है। अब इस रैपर में हम इनको अच्छे से पैक कर लेंगे। ये हमारा लड़ी बॉम्ब रेडी है। ये सूतली बॉम्ब। मेरे पास इनके स्टिकर भी रखे हुए हैं तो मैं इन पे स्टिकर भी लगा लूँगी सबको तैयार करके। ये मैंने मिल्क कंपाउंड को ऐसे ही बटर पेपर पे फैला दिया था गोल गोल और बीच में निशान बना दिए चक्री के। तो ये हमारी फूल चक्री भी रेडी है। ये हमारे दिए भी तैयार हैं। तो बस आप भी ऐसे इजी वे में घर पे ये क्रैकर्स बनाइए और बच्चों को सरप्राइज़ कीजिए। Thank you.